हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज मैं फिर से एक नई रेसिपी लेकर आई हूं। और फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आज मैं बनाने वाली हूँ lahsuni daal tadka. तो फ्रेंड्स, ये daal हम आज थोड़ा सा अलग तरीके से बनाएंगे, तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है 250 ग्राम चना का daal और इसे अच्छी तरह से धो लेंगे 2-3 पानी करके। तो ये धुल गया है। अब इसे 20 मिनट के लिए साइड में रखेंगे। और इसमें डालने के लिए हमने लिया है यहाँ पे 100 ग्राम लहसुन, इसे भी अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। और ये टमाटर है, 4 से 5 टमाटर मीडियम साइज, इस तरह से काट लिया हमने। अब एक कुकर लेंगे और उसमें 2 बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और इसे अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। तो तेल जब गर्म हो जाए उसके बाद हम डालेंगे 2 लाल मिर्च और लहसुन और इसे 1 से 2 मिनट भून लेंगे इस तरह से। ये बहुत जल्द भुना जाता है। तब जब हल्का सा कलर चेंज हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे मिर्ची और अदरक का पेस्ट। ये हरा मिर्च और अदरक का पेस्ट है, 1 चम्मच डालेंगे। आपको जितना तीखा पसंद है आप उतना डाल सकते हैं वैसे। और इसे थोड़ा सा भून लेंगे 1 मिनट के लिए। उसके बाद ही इसमें ऐड करेंगे टमाटर और साथ में ही डालेंगे नमक, ताकि टमाटर जो है वो अच्छी तरह से गल जाए। और इसे मिक्स कर देंगे। टमाटर अपना पानी जब छोड़ने लगे तब हम इसमें मसाला भी ऐड कर देंगे। तो यहाँ देखिए काफ़ी मात्रा में पानी छोड़ दिया टमाटर। उसमें हम डालेंगे अब हल्दी पाउडर आधा चम्मच, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, कलर वाला मिर्च है ये, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और 1 चम्मच डालेंगे इसमें सब्जी वाला मसाला जो भी आप यूज़ करते हैं। उसके बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा देर के लिए ढक्कन लगा देंगे। ताकि थोड़ी देर के बाद ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए मसाला का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। इसका मतलब है कि जो मसाला है वो अच्छी तरह से भुन गया है। तो अब इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे चना का daal जो हमने धो कर रखा है पहले से ही। तो daal भी थोड़ा सा फूल गया है। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे पानी। पानी थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस 1 से 1.5 इंच ऊपर तक। उसके बाद हम इसका ढक्कन लगाएंगे और 6 से 7 सीटी आने तक इसे कुक होने देंगे। और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे क्योंकि chana daal पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो अब कुकर ठंडा हो गया है और खोल के देखेंगे और ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आया है। और मैं चला कर दिखाती हूँ, daal भी अच्छी तरह से पक गया है। तो देख सकते हैं पानी भी बहुत ज़्यादा नहीं है और ना ही ज़्यादा कम है। अगर आपको लगे कि थोड़ा सा इसका ग्रेवी और रखना है तो आप पानी डाल सकते हैं, थोड़ा सा गर्म पानी डालेंगे। और तो चलते हैं अब थोड़ा सा इसका और स्वाद बढ़ाते हैं। तो एक तड़का वाला पैन लेंगे और इसे गर्म होने देंगे। उसमें हम डालेंगे 1 चम्मच घी और जब घी मेल्ट हो जाए तब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच जीरा और इसे थोड़ा सा सुनहरा कलर आने तक क्रैकल होने देंगे और 2 लाल मिर्च डालेंगे। उसके बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और लास्ट में ऐड करेंगे लाल मिर्च। ये कलर वाला मिर्च है, इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और इसके बाद इसे इस तरह से daal के ऊपर फैला लेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, जिससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो देखें कितना आसान है ये daal बनाना। आप भी बनाइए और अपनी फैमिली वालों को खिलाइए, उन्हें बहुत ही अच्छा लगेगा।